एवरीवन, आज का टॉपिक है फाइलम Plthyhelminthes. Plthyhelminthes में tissue and organ grade body organisation पाया जाता है। इनमें तीनों जर्मिनल लेयर एक्टोडर्म, मेसोडर्म और एंडोडर्म पूर्णतः विकसित होती है। इनमें बायलेटरल सिमेट्री पाई जाती है। इनके वर्ग सेस्टोडा को छोड़ करके सभी का शरीर खंडविहीन होता है। सभी एसिलोमेट होते हैं, अर्थात देह भित्ति और आहार नाल के बीच रिक्त स्थान नहीं पाया जाता है। परजीवियों में आसंजक संरचना है, हुक, कंटक एवं चूषक पाए जाते हैं। इनमें एपिडर्मिस सामान्यतः बहुकेंद्रिकी तथा कभी-कभी सीलिएटेड हो सकती है। इनमें मेसोडर्म से उत्पन्न अनुदैर्ध्य, वृत्ताकार और तिर्यक पेशक स्तर पाए जाते हैं। इनमें उत्सर्जी अंग के रूप में ज्वाला कोशिकाएं या फ्लेम सेल्स तथा प्रोटोनेफ्रीडिया उपस्थित हो सकते हैं। संवेदी अंग नेत्र बिंदु या प्रकाशग्राही अंग इनमें उपस्थित होते हैं। अधिकांशतः यह उभयलिंगी होते हैं। जनन ग्रंथियां, जनन वाहिनियां तथा सहायक अंग सुविकसित होते हैं। इनके अंडे अपीतकी होते हैं। पीतक ग्रंथियों में पीतक पृथक से निर्मित होता है। इनमें निषेचन आंतरिक होता है और परिवर्धन अप्रत्यक्ष या प्रत्यक्ष प्रकार का हो सकता है। संघ Plthyhelminthes को तीन क्लासेस में क्लासिफाई किया गया है। पहला है Turbellaria, second Trematoda, third one Cestoda. Turbellaria के ऑर्डर है एसिला, रेब्डोसिला, एलोसिला और ट्राइक्लेडिडा। वहीं ट्रीमेटोडा के प्रमुख गण है मोनोजीनिया, डाइजीनिया एंड एस्पिडोगेस्ट्रिया। वहीं सेस्टोडा के ऑर्डर्स है Amphilina, Tetraphyllidea, Pseudophyllidea, Cyclophyllidea, Nipotinoidea and Caryophyllidea. Class Turbellaria के जीव स्वतंत्र जीवी और मांसाहारी है। सामान्यतः इन्हें प्लेनेरियन कहा जाता है। इनका शरीर खंडविहीन, पृष्ठ चपटा और पक्षमा भी होता है। एपिडर्मिस बहुकेंद्रिकी जिसमें रेप्डोइड्स कोशिकाएं उपस्थित होती है। हालांकि इनमें सुकर्स या चूषक का अभाव होता है। अधिकांशतः उभयलिंगी होते हैं। परिवर्धन प्रत्यक्ष प्रकार का होता है। इनका पहला गण है एसिली। इनमें मुख अधरीय पेश है, लेकिन ग्रसनी और आंत्र का पूर्णतः अभाव होता है। इनमें फ्लेम सेल्स या ज्वाला कोशिकाएं, जनन ग्रंथियों और पीतक ग्रंथियों का पूर्णतः अभाव पाया जाता है। एसिली को रिप्रेजेंट करने वाले जीव है कॉन्वोल्यूटा एंड एक्टोकोटिल। अगला ऑर्डर है रेब्डोसिला। इनमें प्रोटोनेफ्रीडिया उत्सर्जी अंग के रूप में पाए जाते हैं। इनमें एक या दो जनन ग्रंथियां उपस्थित हो सकती हैं, लेकिन पीतक ग्रंथियां सामान्यतः इनमें अनुपस्थित होती है। रिप्रेजेंट करने वाले जीव हैं माइक्रोस्टोमम एंड मैक्रोस्टोमम। अगला ऑर्डर है एलोसिला। इनमें ग्रसनी उपस्थित होती है। प्रोटोनेफ्रिडिया सरल प्रकार के होते हैं। टेस्टिस असंख्य इनमें उपस्थित होते हैं। रिप्रेजेंट करने वाले जीव हैं प्रोरिंकस एंड प्लेजियोस्टोमम। अगला ऑर्डर है ट्राइक्लेडिडा। इनमें मुख मध्यधर सतह पर ग्रसनी पेलिकेट एवं त्रिशाखित होती है। प्रोटोनेफ्रिडिया पार्श्वों में उत्सर्जी अंग के रूप में उपस्थित होते हैं। रिप्रेजेंट करने वाले जीव हैं डुगेसिया एंड गुंडा। अगला ऑर्डर है ट्रीमेटोडा। ट्रीमेटोडा के जीव बाह्य या अंतःपरजीवी के रूप में पाए जाते हैं, जो कि फ्लूक कहलाते हैं। इनका शरीर अखंड और पृष्ठ से चपटा होता है और साथ ही उस पर अध्यावरण आवश्यक रूप से पाया जाता है। इनमें आहार नाल दो शाखाओं युक्त होता है, मुख और ग्रसनी पाई जाती है, लेकिन एनस अनुपस्थित होता है। अधिकांशतः मोनोइसियस होते हैं, परिवर्धन प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष प्रकार का हो सकता है। क्लास ट्रीमेटोडा का पहला ऑर्डर है मोनोजीनिया। इनमें चिपकने के लिए ऑफिस्टोफेस्टर में ऑफिस्थेप्टर में हुक एवं कंटक सहित चूसक पाए जाते हैं। इनकी पृष्ठ सतह पर आगे की ओर दो उत्सर्जित छिद्र उपस्थित होते हैं। सामान्यतः इनका जीवन एक पोषधीय होता है। इनके जीवन में मुक्त पक्ष्माभित ऑन्कोमिरेसिडियम लार्वा अवस्था पाई जाती है। रिप्रेजेंट करने वाले जीव हैं पॉलीस्टोमा एंड डिप्लोजियम। अगला ऑर्डर है डाइजीनिया। यह अंतःपरजीवी होते हैं। इनके मुख चूषक और एसिटाबुलम दोनों बिना हुक के पाए जाते हैं। पश्च भाग में केवल एक उत्सर्जित छिद्र उपस्थित होता है। इनमें अनेक लार्वा अवस्थाएँ पाई जाती है। जीवन चक्र जटिल होता है, जो दो या तीन माध्यमिक परपोषियों में संपन्न होता है। रिप्रेजेंट करने वाले जीव है सिस्टोसोमा और फेशियोला। अगला ऑर्डर है एस्पिडोगेस्ट्रिया। इनमें ओरल आसंजक का पूर्णतः अभाव होता है। मेल में केवल सिंगल टेस्टिस पाया जाता है। यह मछली और रेप्टिलिया की आहार नाल में अंतः परजीवी के रूप में पाए जाते हैं। उदाहरण है एस्पिडोगेस्टर। अगला क्लास है सेस्टोडा। सेस्टोडा फीताकृमि के नाम से जाने जाते हैं। इनमें अध्यावरण से ढका हुआ शरीर होता है। आहार नाल और संवेदी अंगों का पूर्णतः अभाव होता है। उभयलिंगी होते हैं। जीवन वृंत में मध्यस्थ परपोषी पाया जाता है। पहला ऑर्डर है एम्फिलिनोइडिया। इनमें प्रोट्रूसेबल ग्रसनी उपस्थित होती है। कुंडलित गर्भाशय पाया जाता है। रिप्रेजेंट करने वाला जीव है एम्फिलाइना। अगला ऑर्डर है टेट्राफाइलिडिया।
इनमें स्कोलेक्स पर बोथ्रिया पत्ती के समान संरचना पाई जाती है। यह इलेस्मोब्रांक मछलियों के आंत्र में परजीवी के रूप में पाए जाते हैं। रिप्रेजेंट करने वाला जीव है फिलोबोथ्रियम। अगला ऑर्डर है स्यूडोफिलिडिया। स्यूडोफिलिडिया के जीवों के में स्कोलेक्स पर छह तक चूषक पाए जाते हैं। यह टिलियोस्ट मछलियों के अंत परजीवी के रूप में पाए जाते हैं। रिप्रेजेंट करने वाला जीव है हेप्लोबोथ्रियम। अगला ऑर्डर है साइक्लोफाइलिडिया। साइक्लोफाइलिडिया में स्कोलेक्स भाग में चार चूसक और हुक पाए जाते हैं। यह एम्फीबिया, रेप्टिलिया, एविज और मेमेलिया के परजीवी होते हैं। रिप्रेजेंट करने वाले जीव हैं टीनिया और मोनिजीनिया। अगला ऑर्डर है निपोटिनोइडिया। इनमें स्कोलेक्स का पूर्णतः अभाव होता है। यह अलवणीय जलीय मछलियों के परजीवी होते हैं। रिप्रेजेंट करने वाला जीव है निपोटीनिया। अगला ऑर्डर है कैरियोफाइलिडिया। इनमें स्कोलेक्स पर बोथ्रिया का अभाव पाया जाता है। ये मछलियों के परजीवी के रूप में पाए जाते हैं। रिप्रेजेंट करने वाला जीव है आर्किजेटिस और Caryophyllus. Thank you for watching video.